हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Reasoning Unlocked पर। मेरा नाम है राहुल मौर्य और आज की क्लास में हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं अगेन वो है Blood Relation. Blood Relation की ये तीसरी क्लास है। इससे पहले दो क्लासेस मैं ले चुका हूँ जिसमें मैंने आपको बेसिक से लेके फैमिली ट्री कैसे बनाना है उसका पूरा कंसेप्ट सिखाया। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली जो पिछली क्लास ली थी उसमें मैंने आपको बताया कि पजल फॉर्म के क्वेश्चंस को आप फैमिली ट्री की मदद से कैसे कर सकते हैं और बहुत आसानी से उन्हें सॉल्व किया जा सकता है, जिनसे तीन या चार क्वेश्चन या कभी कभी दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद मैंने आपको पिछली क्लास की एंडिंग में बताया था थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कि SSC में स्पेसिफिकली SSC और railway में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं Blood Relation में Pointing टूवर्ड्स, जिसे हम कहते हैं statement based question, जो दो लैंग्वेज से शुरू होते हैं, या तो pointing towards a photograph, pointing towards a man, pointing towards a woman, इस तरीके से, जिसमें हमेशा एक नरेटर होता है, एक वक्ता होता है जो किसी चित्र की ओर इशारा करता है और उसके बारे में कोई जानकारी देता है। तो जनरली जो पर्सन बोल रहा होता है सेंटेंस उसके बारे में और जिसकी तरफ इशारा किया जा रहा होता है उसके बारे में, इन दोनों का आपस में रिलेशन पूछा जाता है। और वैसे ही इसी लैंग्वेज को Introducing की फॉर्म में भी पूछा जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि एक आदमी का परिचय कराते हुए सुजाता ने कहा, इस तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। सो मैं जल्दी से आपको बता दूं कि ये जो क्वेश्चंस होते हैं इनको दो तरीके से सॉल्व किया जाता है। मतलब ये लिखे तो बिल्कुल एक जैसे ही जाते हैं, दिखने में आपको कोई फर्क पता नहीं चलेगा। जब आप क्वेश्चन को पढ़ोगे और उसे सॉल्व करना शुरू करोगे तो आपको पता चलेगा कि ये जो क्वेश्चन है ये माइंड में कैलकुलेट हो सकता है क्या, या फिर ये जो क्वेश्चन है इसे मैं मुंह ज़ुबानी कर सकता हूँ क्या, या फिर मैं नहीं कर सकता तो कैसे मैं पेन का इस्तेमाल करूँ। बेसिकली क्वेश्चन पढ़ने के बाद ही आपको ये पता चलेगा कि ये जो क्वेश्चन है ये मुझे पेन की मदद से करना है या मुंह ज़ुबानी हो जाएगा। अगर वो मुंह ज़ुबानी हो जाएगा तो वेल एंड गुड, अगर वो नहीं होगा तो हम सीखेंगे कि कैसे फैमिली ट्री की मदद से उस क्वेश्चन को करते हैं। सो हम शुरू करते हैं आज statement based questions. सो सबसे पहले क्वेश्चन लिखने से पहले मैं क्वेश्चन बोल के बताता हूं। देखो, मैं आपके सामने ना एक सिंपल सा क्वेश्चन बोलूंगा। हो सकता है कि वो क्वेश्चन कुछ लोगों के ब्रेन में तुरंत ही सॉल्व हो जाए और कुछ लोगों को पेन का इस्तेमाल करना पड़े। सो आप पहले क्वेश्चन सुनिए। सपोज मैं एक बच्चे के साथ जा रहा हूँ मार्केट और सामने से मुझे मेरा ही कोई स्टूडेंट मिल गया और उसने मुझसे पूछा कि सर ये बच्चा कौन है, या फिर हमारे रिश्ते के बारे में पूछा। तो मैंने कहा उस इंसान से जिन्होंने पूछा था कि मैं इस बच्चे की मम्मी के पापा की बेटी का भाई हूँ। फिर से सुनो, मैं इस बच्चे की मम्मी के पापा की पुत्री यानी बेटी का भाई हूँ। अब बताओ कि वो बच्चा कौन है या फिर हम कैसे रिलेटेड हैं। आप सोच लीजिए, ये क्वेश्चन हो सकता है मुंह ज़ुबानी हो जाए किसी पर्सन से सुन के, तुरंत ऐसे ऐसे कैलकुलेशन हो और हो जाए। और अगर नहीं होता देखो, देखो आप कैसे मार्कर का इस्तेमाल कर सकते हो, यानी कि अपने एग्जाम में पेन का इस्तेमाल कर सकते हो। देखो सपोज मैंने अपने आप को मान लिया ए प्लस, ठीक है, क्योंकि मैं मेल हूं, और मैंने उस बच्चे को भी मेल मान लिया, मैंने उसे मान लिया बी प्लस। अब जो वर्डिंग्स मैंने कही उसी वर्डिंग्स को मैं फिगर की फॉर्म में ड्रॉ कर दूंगा, मैं ब्रेन यूज करूंगा ही नहीं, जो वर्डिंग्स है उसी का चित्र बना दूंगा। मैंने कहा मैं इस बच्चे की मम्मी के पापा की पुत्री, इस इंसान की पुत्री बनी हुई है ना। अब या तो आप इसी को मान लो या इसकी बहन बना दो, एक ही बात है। मैं इस बच्चे की मम्मी के पापा की पुत्री का भाई हूं। इसका मतलब मैं अपने भांजे के साथ मार्केट जा रहा था, ये मेरा भांजा है और मैं इसका मामा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था। इस तरह के क्वेश्चंस को आप सॉल्व कर सकते हैं। ये एक इजी लैंग्वेज थी। अगर इसी लैंग्वेज को मैं थोड़ा सा और टफ कर दूंगा तो वो हो सकता है ब्रेन में कैलकुलेट ना हो, हो सकता है उसके लिए आपको पेन का ही इस्तेमाल करना पड़े। सो यहाँ पर जब क्वेश्चन लिखा जाता है ना बच्चों, तो क्वेश्चन को देखकर नहीं पता चलता, क्वेश्चन को पढ़कर पता चलता है कि ये जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आया है ये मुंह ज़ुबानी सॉल्व हो जाएगा ऐसे उंगली फेर के कंप्यूटर स्क्रीन पे, या मुझे इसमें पेन पेपर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। मैं दोनों तरह के क्वेश्चन कराऊंगा, वो क्वेश्चन जो सिंपल होते हैं, जो मुँह ज़ुबानी कैलकुलेट हो जाते हैं, और वो क्वेश्चन जो थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। क्यों कॉम्प्लिकेटेड थोड़े से? क्योंकि वो मुँह ज़ुबानी नहीं होते। एक और एग्जाम्पल सुन लीजिए फटाफट। सपोज एक लड़की है जिसका नाम है निधि। इस निधि ने, ये निधि किसी के अपने रिश्तेदार के घर गई, इसने डोर नॉक किया तो सामने से एक बच्ची ने दरवाज़ा खोला, बच्ची ने या लड़की ने दरवाज़ा खोला जिसका नाम था पिंकी। तो पिंकी ने निधि से पूछा कि आप कौन हो। पिंकी ने निधि से पूछा कि आप कौन हो। तो निधि कहती है, पिंकी बेटा मैं तुम्हारी मम्मी के पापा का जो बेटा है उसकी पत्नी हूँ। पिंकी से कहती है निधि कि पिंकी बेटा मैं तुम्हारे मम्मी के पापा का जो बेटा है उसकी पत्नी हूँ। तो पिंकी कहती है ओ नमस्ते मामी। ठीक है, तो पिंकी थोड़ी सी होशियार थी, पिंकी हो सकता है मुझसे Blood Relation पढ़ चुकी थी, तुरंत कैलकुलेट कर लिया। बट सपोज अगर पिंकी को नहीं पता चलता तो वो उस वर्डिंग्स को कैसे बनाती। निधि ने कहा पिंकी मैं तुम्हारी मम्मी के पापा का जो बेटा है, इस इंसान का बेटा बनाना है, इस इंसान की बेटी बनी हुई है, मैं तुम्हारी मम्मी के पापा का जो बेटा है उसकी पत्नी हूं, यानी ये आ गई निधि। ठीक है, दो एग्जाम्पल मैंने करा के दिखा दिए। इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, डिपेंड करता है वो सिंपल है तो ब्रेन में हो जाएंगे, नहीं है तो पेन का इस्तेमाल करना। पर मैं आपको गारंटी देता हूं 100% कि ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आ सकता एग्जाम में, या बना, बना ही नहीं सकते ऐसा कोई क्वेश्चन कोई भी एग्जामिनर कि आपको वो परमिशन दे दे कि आप पेन का भी इस्तेमाल कर सकते हो और आपके पास पेपर भी है फिर भी आपसे सॉल्व ना हो, डेफिनेटली हो ही जाएगा। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सो देखिए ये है क्वेश्चन, मैंने लिख दिया है पूरा। ये क्वेश्चन मैंने पूरा लिखा है ऑप्शंस के साथ। इसके बाद जो मैं क्वेश्चंस कराऊंगा ऑब्वियसली उसमें ऑप्शंस नहीं लिखूंगा, सिर्फ क्वेश्चंस लिखूंगा। देखो मैंने आपको बताया था, कुछ एक पॉइंट्स मैं रिपीट कर देता हूं। जब आप देखोगे ये टिपिकल statement based question का एक एग्जाम्पल है। ऐसे ही क्वेश्चन मिलेंगे आपको SSC के सारे एग्जाम्स में, railway के एग्जाम्स में, एफसीआई में और उसके अलावा भी इधर उधर के एग्जाम्स में। सो देखो यहाँ पर जब भी यहाँ पे Pointing से स्टार्ट है, pointing towards a photograph Saurabh said, ठीक है, सौरभ कह रहा है। अब आप यहाँ पे ऑप्शंस देखो, ऑप्शन एक ही है, ये जिसकी तरफ पॉइंट करता है शी, वो एक फीमेल है। और रिश्ता किसका पूछा गया है? सौरभ का रिश्ता पूछा गया है उस पर्सन से जो फोटोग्राफ में शामिल है, कि सौरभ का क्या रिश्ता है उस इंसान से। मैं क्वेश्चन पूरा रीड करूंगा, बस मैं उससे पहले बता रहा हूं कि देखो सारे ऑप्शन एक ही जेंडर के हैं ना, सन, नेफ्यू, ब्रदर, फादर, ये चारों के चारों मेल होते हैं। इसका मतलब इस टाइप के क्वेश्चन में उन्होंने खुद सौरभ को कंसिडर किया है मेल, तो आप भी कर सकते हैं। जब भी आप इस टाइप का कोई क्वेश्चन पढ़ेंगे तो जो नरेटर है वो खुद को मानिएगा एज if वो सेंटेंस आप ही बोल रहे हैं। अब ये क्वेश्चन पढ़ के पता चलेगा कि मुझे इसमें पेन का इस्तेमाल करना है या ये मुंह ज़ुबानी हो जाएगा। अब देखो ध्यान से, सौरभ कहता है she is the wife. Wife किसकी? Wife of the only brother. Only brother की, ओनली ब्रदर किसके? डॉटर के। डॉटर किसकी? हस्बैंड की। हस्बैंड किसकी? My mother's mother in law. तो बच्चों इस टाइप के क्वेश्चन में जब तक आपको ये वाला वर्ड, ये जो वर्ड है ना माय, जब तक ये वर्ड नहीं मिल जाता क्वेश्चन में तब तक आप स्टार्ट नहीं कर सकते। आप खुद देखो ना, ये वाइफ है, किसकी वाइफ है? इकलौते भाई की। इकलौते भाई किसके हैं? पुत्री के। पुत्री कौन? हस्बैंड की। हस्बैंड किसके? मेरी मम्मी की सास के। जब तक ये my word नहीं आता तब तक आगे नहीं बढ़ सकते। अब आप देखो, मैंने कहा मेरी मम्मी, सपोज मैं सौरभ हूँ, मैंने कहा मेरी मम्मी की सास। आप बताओ मेरी मम्मी की सास मेरी क्या लगी? दादी जी लगी। तो ये जो पूरा सेंटेंस है, ये पूरा सेंटेंस ने मुझे उत्तर दिया माय दादी जी। अब एक स्टेप पीछे आओ, हस्बैंड ऑफ my दादी जी, मेरी दादी जी के पति क्या लगे? मेरे दादाजी लगे। ठीक है, यहाँ पे देखो हर रिश्ता मेरे साथ ही लिंक है। अब ये देखो डॉटर ऑफ my दादाजी, तो बच्चों मेरे दादाजी की डॉटर मेरी क्या लगी? मेरी लगी बुआ। एक स्टेप पीछे आओ, ओनली ब्रदर ऑफ my बुआ, मैंने कहा था ना ओनली वर्ड की तरफ ध्यान देना, तो यहाँ पे देखो ओनली ब्रदर ऑफ my बुआ, मेरी बुआ के इकलौते भाई कौन होंगे? मेरी बुआ के इकलौते भाई होंगे मेरे पापा, माय पापा। एक स्टेप पीछे आओ, वाइफ ऑफ my पापा जी, वाइफ ऑफ my पापा जी क्या होती हैं? मेरी मदर होती हैं। सो देखो आप सिर्फ और सिर्फ, बेचारे ने इशारा, किसी इंसान ने पूछ लिया था सौरभ से कि इस फोटो में कौन है, तो सौरभ ने डायरेक्ट ना बताकर कि ये मेरी मदर हैं, इस तरीके से रिश्ता बताया। आप बच्चों रियल लाइफ में भी इन लैंग्वेज को यूज़ कर सकते हैं अपने दोस्तों को परेशान करने के लिए और थोड़ा सा एंजॉयमेंट करने के पर्पज़ से। सो फाइनल बात यह है कि उस चित्र में सौरभ की मदर हैं, अगर मैं सौरभ हूँ तो इस चित्र में मेरी मदर हैं। और ये जो है ना, ये जो हमने ऐसे सॉल्व करके किया, this is exactly called as back tracking. इस तरीके से किए जाते हैं जब इंग्लिश में क्वेश्चंस पढ़ते हैं। याद रखना जो भी बच्चे हिंदी भाषी हैं, याद रखना हिंदी में क्वेश्चन को ऑलवेज डायरेक्ट लिखा जाता है। कभी भी हिंदी की एक, हिंदी का एक बेनिफिट है, जैसे यहाँ पे क्वेश्चन लिखा गया ना इंग्लिश में और इंटरप्रेट किया गया एंडिंग से, हिंदी में ऐसा कभी नहीं होता। हिंदी जैसे लिखी जाती है वैसे ही इंटरप्रेट की जाती है। वो ऑलवेज लेफ्ट टू राइट ही लिखी जाएगी और लेफ्ट टू राइट ही पढ़ी जाएगी। इसी क्वेश्चन को हिंदी में ऐसे लिखा जाता, कि एक चित्र की ओर इशारा करके सौरभ ने कहा कि इस चित्र में शामिल महिला मेरी मम्मी की सास, जो लास्ट में है वो सामने ही लिखा होता, मेरी मम्मी की सास की पुत्री के इकलौते भाई की पत्नी है। तो ये पूरा सेंटेंस आपको एज इट इज़ हिंदी में एक लाइन में लिखा मिलता लेफ्ट टू राइट, तो जैसे लिखा मिलता वैसे ही पढ़ते। और जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं उनको ये क्वेश्चन ऐसे करना है। तो देखो इस क्वेश्चन में मुझे फैमिली ट्री बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, क्योंकि यहाँ पर जो भी चीज़ें लिखी गई थी वो मेरे ब्रेन में कैलकुलेट होती गई। मुझे समझ में आ गया कि ये मेरी मम्मी की सास है तो ये मेरी दादी हैं, मेरी दादी के पति हैं तो ये मेरे दादाजी हैं, दादाजी की बेटी है तो ये मेरी बुआ हैं, और बुआ के इकलौते भाई हैं तो पापा हैं, और पापा हैं तो उनकी वाइफ मेरी मदर हैं। अब फोटो में जो शामिल इंसान है वो मेरी मदर है, तो मैं उनका खुद क्या लगा, मैं उनका लगा सन, तो इसमें आंसर आ गया हमारा सन। ये जो क्वेश्चन है इसमें फैमिली ट्री का इस्तेमाल नहीं हुआ। मैं फिर से बता रहा हूँ, इस तरह के किसी भी क्वेश्चन में फैमिली ट्री की जरूरत नहीं पड़ती, वो जो लिखते हैं ऑटोमेटिकली ब्रेन में कैलकुलेट होता रहता है। आई होप ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हुआ होगा। इसके जैसा एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं। सो, इसी के नीचे मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन लिख दिया है, जल्दी से इस क्वेश्चन को देखो। इसमें कहा गया है while introducing a girl Sujata said, ठीक है, सेंटेंस बोलने वाले इंसान सुजाता है और परिचय किसका करा रही है, एक लड़की का करा रही है। कहती है she is the daughter of the husband of daughter of my father's mother. तो मैंने कहा था my word की तरफ देखो, अब हम सब ने खुद को सुजाता इमेजिन किया, तो सुजाता कहती है मेरे फादर की मदर, मेरे फादर की मदर मेरी क्या हुई, मेरी हुई दादी, ठीक है, आगे आओ, डॉटर ऑफ माय दादाजी, डॉटर ऑफ माय दादी क्या हो गया, ये हो गया बुआ, ठीक है। यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान दो, जो भी रिश्ता पिछले क्वेश्चन में था और यहाँ पे भी जो रिश्ता आ रहा है सब मुझसे कनेक्टेड है। यहाँ पे ये मेरी दादी थी, मेरे दादाजी थे, मेरी बुआ थी, मेरे पापा थे, मेरी मम्मी, आंसर आ गया। यहाँ पे भी देखो अगेन मेरी दादी हैं, ये मेरी बुआ हैं। अब मेरी बुआ के जो हस्बैंड हैं वो क्या लगते हैं मेरे, वो लगते हैं माय फूफा जी, ठीक है, पैटर्नल अंकल। अब मेरे फूफा जी की डॉटर है, शी इज डॉटर किसकी, मेरे फूफा जी की। तो जब ये मेरे फूफा जी की डॉटर है तो हिंदी में मेरी फुफेरी बहन है और इंग्लिश में है ये कज़न, दोनों एक दूसरे की, ठीक है। यहाँ पे किसी का भी रिश्ता किससे पूछें आंसर क्या आ जाएगा, कज़न। तो देखो बच्चों, इन दोनों क्वेश्चन में मैंने आपको ये समझाना चाहा है कि ऐसे क्वेश्चन में फैमिली ट्री बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, हिंदी में यही wordings left to right straight लिखी जाएंगी और ये ऑलवेज सॉल्व हो जाएंगे। मैं इस टाइप के क्वेश्चन को एक बार मुँह ज़ुबानी बोल के बताता हूँ बिना लिखे, ठीक है। देखो मेरा नाम राहुल है, आप सब जानते हैं। मैंने एक फ़ोटो की तरफ, ये है एक फ़ोटो, ठीक है, मैंने इस फोटो की तरफ इशारा करते हुए कहा कि ये लड़का, ध्यान से सुनना, ये लड़का मेरी मम्मी के पापा, ये लड़का मेरी मम्मी के पापा के बेटे का बेटा है। ये सेंटेंस मैं इंग्लिश में लिखूं, हिंदी में लिखूं, सिंपल ही है। फिर से सुनो, ये लड़का मेरी मम्मी के पापा के बेटे का बेटा है। अब देखो, मेरी मम्मी के पापा, मैं कैलकुलेट कर लूँगा, नाना जी, नाना जी का बेटा मेरे मामा जी, मामा जी का बेटा यानी मेरा ममेरा भाई है, मेरा कज़न है। इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन जो होगा जिसमें सब कुछ मेरे साथ लिंक है ना, मेरे मम्मी, मेरे पापा, मेरी बहन, मेरी बुआ, मेरी ताई, उसके बाद मेरे मेरे करके, वो ऑलवेज मुँह ज़ुबानी हो जाते हैं। सो अब हम स्टार्ट करते हैं वो क्वेश्चन जहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट किया जाता है, जहाँ पे क्वेश्चंस कुछ ऐसे पूछे जाते हैं। सपोज ये है एक लड़का, मैंने इसकी तरफ इशारा करके कहा कि इसके चाचा के मामा के फूफा और मेरे चाचा के मामा के फूफा आपस में भाई लगते हैं। इस टाइप का जो क्वेश्चन है ना, जहाँ पे इनडायरेक्टली लिंक किया गया है कि इसके फलाना के फलाना रिश्तेदार और मेरे फलाना के फलाना रिश्तेदार आपस में बाप बेटे हैं, आपस में भाई लगते हैं, आपस में माँ बेटी हैं, इन टाइप्स के क्वेश्चन को आप ब्रेन में प्रोसेस नहीं कर पाओगे। उन क्वेश्चन में आपको फैमिली ट्री की हेल्प लेनी पड़ेगी। जैसे जैसे लैंग्वेज होगी वैसे वैसे स्ट्रक्चर बनाएंगे और सॉल्व करते जाएंगे। सो शुरू करते हैं उस टाइप के क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए। सो देखिए बच्चों, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि क्या ये वैसे ही सॉल्व हो जाएगा जैसे पिछले दो क्वेश्चन किए थे बिना मार्कर की हेल्प से, यानी आपके लिए बिना पेन की हेल्प से, या फिर इसमें कुछ अलग करना पड़ेगा। क्वेश्चन में लिखा है, while introducing Mahesh, Sumit said father of his brother, his कौन है? Obviously Mahesh. Father of his brother is the husband of my wife's mother. फिर रिश्ता पूछा है महेश रिलेटेड टू सुमित। हिंदी में सुन लीजिए इस क्वेश्चन को। महेश का परिचय कराते हुए सुमित कह रहा है कि महेश के भाई के पिता, महेश के भाई के पिता मेरी पत्नी की माता के पति हैं। महेश के भाई के पिता कौन है? मेरी पत्नी की माता के पति। खुद को हम सुमित कंसीडर करेंगे। अब आप इस क्वेश्चन को ब्रेन में कैलकुलेट करके देखो बच्चों, मैं थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ और आप खुद देखो कि क्या ये ब्रेन में प्रोसेस हो रहा है, बिल्कुल उस तरीके से जैसे हम बैक ट्रैक करते जा रहे थे। देखो ना, यहाँ पे बैक ट्रैकिंग भी काम नहीं करेगी, माई माई के साथ रिश्ता नहीं है, इनडायरेक्ट रिलेशन बताया गया है। तो ऐसे कामयाब फटाफट से रफ शीट आपके पास होगी, पेन आपके पास होगा, जो भी वर्डिंग्स लिखी गई है उस वर्डिंग्स को as fast as you can आप ड्रॉ कर देंगे फिगर में, automatically question within ten second solve हो जाएगा। ब्रेन की यूज ही नहीं होता, ब्रेन का आपको काम ही नहीं आएगा, आपको तो पेन का इस्तेमाल करना है, नजरें क्वेश्चन देखेंगे, पेन फिगर ड्रॉ कर देंगे। देखो कैसे, मैंने एक जगह पे बनाया महेश, <coughs> एक जगह पे बनाया मैंने सुमित, ठीक है। अब देखो क्या बोलता है कि महेश के भाई के पिता, फादर ऑफ हिज ब्रदर, इसके भाई के पिता यानी महेश के पिता की बात चल रही है। सीधी सिंपल सी बात है, महेश के भाई के पिता मतलब महेश के पिता कौन है? Is the husband of my wife's mother, मेरी पत्नी की माता के पति हैं, मेरी पत्नी की माता के पति हैं। हो गया क्वेश्चन खत्म। महेश के पापा कौन हैं? जो भी मेरी पत्नी है उसकी मम्मी के पति हैं। बेसिकली वो कह रहे हैं महेश के पापा मेरे ससुर हैं, इनडायरेक्टली वो ये कह रहा है। तो मैंने यहाँ पे कोई भी शॉर्टकट नहीं मारा, जो वर्डिंग्स लिखी थी पूरा एज इट इज़ ड्रॉ किया। अब आप खुद देखो, महेश के पापा सुमित की पत्नी की माता के पति हैं, यानी ये दोनों मैरिड कपल हैं, तो इनके बच्चे आपस में भाई बहन होंगे, ठीक। यहाँ पर महेश जो है वो सुमित की बीवी का भाई है, यानी साला है, इंग्लिश में हम कह सकते हैं ब्रदर इन लॉ है। ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया आप सबको? अगर समझ में आया तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। सो आगे देखो, यहाँ पे मैंने दो क्वेश्चन लिखे हैं, आपको एक साथ सॉल्व कराऊंगा और अभी तक मैं जो समझाना चाह रहा हूँ वो बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा इन दो क्वेश्चंस के बाद। आप इस क्वेश्चन को अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो दिखा, लिखा है Suresh introduces a man said he is the son of the mother of the husband of my sister's mother. इसको डायरेक्ट लिंक किया है मेरे किसी रिश्तेदार के साथ, इसके बारे में बताया कि ये कौन है खुद। और यहाँ पर देखो pointing to a lady in a photograph Meera said, उसके बारे में नहीं बताया, उस पर्सन को जिसकी तरफ वो इशारा कर रही है लेडी की तरफ, उसके, उसको डायरेक्ट नहीं बताया कि वो कौन है, उसके किसी रिश्तेदार को लिंक किया है, हर फादर्स ओनली सन। समझ में आया? अब देखो उसको जब मैं सॉल्व करूंगा, सुरेश Introducing अ मैन, ठीक है, क्या कहता है, he is the son of the mother of the husband of my sister's mother. आपने देखा मेरी सिस्टर की मदर यानी मेरी मदर, मेरी मदर के हस्बैंड यानी मेरे पापा, मेरे पापा की मम्मी यानी कि मेरी दादी, मेरी दादी का सन है। क्या यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाने की ज़रूरत है? कतई नहीं है, बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे आपको हिंदी लिखी मिलेगी एकदम सीधा, समझ में आ जाएगा। इंग्लिश में भी मेरी सिस्टर की मदर, मेरी मम्मी, मेरी मम्मी के पति पापा, पापा की मम्मी दादी, दादी का पुत्र है। अब दादी का इकलौता पुत्र नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये पापा भी हो सकते हैं और ये चाचा भी हो सकते हैं। तो सुरेश जिस आदमी का परिचय करवा रहा है किसी भी पर्सन से, वो उसके पापा भी हो सकते हैं और उसके चाचा भी हो सकते हैं। सो यहाँ पे पूछा क्या है, यहाँ पे पूछा है सुरेश का क्या रिश्ता है उस पर्सन से। सो अगर वो फादर है तो सुरेश खुद उनका सन है, और अगर वो चाचा है तो सुरेश उनका नेफ्यू है। सो या तो ऑप्शन में आइदर के साथ मिलेगा, आइदर नेफ्यू और सन, या फिर दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन में होगा। ऐसे भी हो सकता है कि सिर्फ सन है, सन है, फादर है, ब्रदर है, कज़न है, तो आपने सन पे टिक कर दिया। और अगर दोनों हैं, एक जगह सन भी है और एक जगह नेफ्यू भी है, ठीक है, तो यहाँ पे पक्का आपको एक ऑप्शन मिलेगा आइदर के साथ, आइदर सन और नेफ्यू, तो आप इस पे टिक करके आएंगे। ये क्वेश्चन क्लियर अच्छे से। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Pointing to a lady in a photograph, Meera said, Meera कहती है एक चित्र की ओर इशारा करके, उस चित्र में कौन है, लेडी है, ठीक है। कहती है her father's only son's wife is my mother in law. और क्वेश्चन भी देखो इनडायरेक्ट पूछा है, मीरा के बारे में नहीं पूछा है, पूछा है how is Meera's husband related to the lady in the photograph. जो लेडी फोटोग्राफ में है उसके साथ मीरा के पति का क्या रिश्ता है। आप इस क्वेश्चन को ब्रेन में प्रोसेस करोगे तो बैक ट्रैकिंग तो कैसे भी काम नहीं कर रही इस पर, जैसे यहाँ कर रही थी, और ब्रेन में प्रोसेस करोगे तो ये जल्दी नहीं होगा, ये जल्दी होगा पेन की मदद से। जैसे ही सवाल पढ़ेंगे वैसे ही फिगर ड्रॉ करनी शुरू कर देंगे। देखो मैंने यहाँ पे एक जगह बनाई मीरा और मैंने यहाँ पे बनाई एक जगह वो लेडी जिसकी तरफ वो पॉइंट कर रही है, फीमेल। कहती है हर फादर्स ओनली सन, इसके पापा का इकलौता पुत्र, इसके पापा, ठीक, का इकलौता पुत्र, इसके पापा का इकलौता पुत्र इस लेडी का भाई होगा। क्लियर। इसके पापा का इकलौता पुत्र की जो पत्नी है, ठीक है, इस पर्सन की जो पत्नी है, ये आ गई इस पर्सन की पत्नी, वो कौन है, मेरी सास है, is my mother in law. ये जो डी है, इस डी को सास बनाना है मीरा की। फिर से सुनो इस क्वेश्चन को एक बार। मीरा कहती है कि ये जो लेडी है मैंने बना दी ए, इसके पापा का इकलौता पुत्र, इसके पापा ये रहे का इकलौता पुत्र ये रहा, इसका भाई बनाएंगे। इसकी जो पत्नी है ये मेरी सास है। अब डी को सास बनाना है मीरा की, तो हम जानते हैं कि सास कौन होती है, हमें पता है कि एक लेडी है, उसका एक बेटा होगा, उसकी जो वाइफ होगी वो उसकी बहू होगी, पुत्रवधू होगी, और वो लेडी खुद उसकी सास होगी। सो देखो यहाँ पे ये जो डी है इसको मीरा की सास बनाना है, तो इसका एक बेटा बनाया हमने ई, और इसकी वाइफ बना दी हमने मीरा। हो गया क्वेश्चन खत्म। अब वो इस क्वेश्चन में कुछ भी पूछें, लिटरली बच्चों कुछ भी पूछें फटाफट हो जाएगा। उन्होंने हमने जो वर्डिंग्स दी थी हमने उसको फिगर में ड्रॉ कर दिया। अब वो जो चाहे पूछे। पूछा गया मीरा के पति का क्या रिश्ता है उस लेडी से, तो हम जानते हैं वो लेडी कौन थी, वो लेडी थी ए। इसके साथ मीरा के पति का क्या रिश्ता है, तो आप देखो जो मीरा का पति है, ठीक है, ये है उसके पापा, ये है उसके पापा मम्मी, और उसके जो पापा हैं उनकी है ये बहन बुआ, यानी कि जो मीरा का पति है वो लगता है नेफ्यू उस लेडी का जो फोटो में शामिल थी। मीरा का पति लगता है नेफ्यू उस लेडी का जो फोटो में शामिल थी। कोई दिक्कत यहाँ तक? इन दोनों क्वेश्चन को ध्यान से देख लो, अच्छे से समझ लो, स्क्रीनशॉट ले लो लेना चाहो तो। यहाँ पर बैक ट्रैकिंग हुई, ब्रेन में कैलकुलेट हो गया, पेन का इस्तेमाल नहीं हुआ, और यहाँ पर हमें कोशिश की हमने ब्रेन में कैलकुलेट करने की, वो जल्दी नहीं हो रहा था, हमने पेन का इस्तेमाल किया, बहुत जल्दी हो गया। अगर ये क्वेश्चन क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं। सो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये प्रीवियस एग्जाम्स में आ चुका है और इस टाइप की लैंग्वेज कई बार आती है। इस क्वेश्चन में एक चीज़ ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ता हूँ। While introducing Riya, Megha said her, her कौन है? रिया है। Her mother's daughters husband's mother in law is the only daughter of my mother. ये क्वेश्चन कराने से पहले एक चीज़ ध्यान से सुनिएगा। सपोज यही है वो फोटो पहले वाली, इस फोटो की तरफ इशारा करके मैंने कहा, ठीक है मैं हूं राहुल और इस फोटो की तरफ इशारा करके मैं क्या कह रहा हूं सुनिएगा। मैंने कहा he is the only son of my father. कौन है? मेरी ही फोटो है, मैं खुद ही हूँ। He is the only son of my father. यहीं पर कोई लड़की कहती he is the only son of my father तो वो भाई की बात करती, पर अगर कोई लड़की कहती शी, फोटो में मान लो कोई लड़की है और वो कहती she is the only daughter of my mother या she is the only daughter of my father, यानी वो अपने फोटो की तरफ इशारा कर रही है। ऐसी ही एक वर्डिंग यहाँ पे भी है, इसकी तरफ ध्यान दो। बस यही वर्डिंग थोड़ी सी परेशान करती है जबकि क्वेश्चन में कुछ नहीं है। अब देखो क्वेश्चन में मेघा कहती है her mother's daughters husbands mother in law कौन है, is the only daughter of my mother, यानी मैं खुद हूँ। ये जो सेंटेंस है वो किसके लिए कह रही है? अपने लिए कह रही है। इस सेंटेंस को आप डायरेक्ट रिप्लेस कर दो, मैं खुद हूँ। अब क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करो, बहुत जल्दी हो जाएगा। मैंने एक जगह पे बनाई रिया, ठीक, और मैंने यहाँ पे बनाई मेघा। कहती है रिया हर, हर मदर्स, ये आ गई मदर, ठीक है, हर मदर्स डॉटर्स, इसकी डॉटर रिया को लो या इसकी बहन को लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैंने रिया को लिया, हर मदर्स डॉटर्स हस्बैंड, रिया का जो हस्बैंड है, ठीक है, इस हस्बैंड की जो सास है, इस हस्बैंड की जो सास है ये, वो कौन है? मैं खुद हूं, मेघा खुद है। हो गया क्वेश्चन, ठीक है। इसको देखो, सिर्फ लैंग्वेज का हेर फेर है, क्वेश्चन बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर कोई बच्चा रिया की सिस्टर लेके बनाना चाहता है कोई भी, तो भी फर्क नहीं पड़ता। देख लो एक बार, उसने कहा रिया की मदर, रिया की मदर बना दी, रिया की मदर। मदर की जो डॉटर है, रिया की मदर की जो डॉटर है, चलो इसकी सिस्टर बना ली, किसी इंसान ने बना ली सिस्टर। उनके जो हस्बैंड हैं, उनके जो हस्बैंड हैं बना लिए हस्बैंड। अब कितनी भी बहनें हों, सबकी सासू माँ तो एक ही होगी ना, बच्चे कितने भी हों सास तो एक ही होगी। तो यहाँ पर बी जो है उसके पति की सास, उसके पति की ये जो सास है वो कौन है? मैं खुद हूँ, यानी ये पर्सन कौन है? खुद मेघा है। याद रखना, लैंग्वेज ट्विस्ट की जाती है, क्वेश्चन मुश्किल नहीं होता। यहाँ पर मेघा अपनी सगी बेटी का परिचय कुछ इस तरीके से करा रहे हैं, आप भी ऐसे ही करवा सकते हैं। इनको थोड़ा सा यूज़ कीजिएगा, रियल लाइफ में मज़ा आएगा। अब हम एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसका। सो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो ये क्वेश्चन की भी जो लैंग्वेज है ये भी काफ़ी पॉपुलर लैंग्वेज है, इसे ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे लिखा गया है, while introducing a man Sonia said my father in law and his father in law are father and son. Sonia कहती है एक आदमी का परिचय कराते हुए। ये क्वेश्चन आपको पता है एक बार एक एग्जाम में आया था, वो भी कुछ इस तरीके से कि एक आदमी और एक लेडी बाइक पर जा रहे थे और पुलिस वाले ने उन्हें रोककर उनके रिश्ते के बारे में पूछा, तो लेडी ने जवाब दिया कि मेरे ससुर और इस आदमी के ससुर आपस में बाप बेटे हैं, तो बताओ उनका क्या रिश्ता था। ये क्वेश्चन आ चुका है उस तरीके से। तो यहाँ पे भी लेडी यही कह रही है कि मेरे ससुर और इस आदमी के ससुर आपस में बाप बेटे हैं, फादर एंड सन। यहाँ पे ना रेस्पेक्टिवली लीजिएगा, जो इसका फादर इन लॉ है लड़की का, उसको फादर मानना और उस फादर का सन मानना किसके फादर इन लॉ को, उस आदमी के फादर इन लॉ को, ठीक है। तो देखो इस क्वेश्चन को करने का एक बहुत अच्छा तरीका है जो ऑलवेज वर्क करेगा। आप क्या करें, पहले ही एडवांस में एक फादर और सन बना के रख लें, पहले ही एडवांस में एक फादर और सन बना के रख लो, फिर इसको बना दो लेडी के फादर इन लॉ, इसको बना दो आदमी के father in law, automatically question हो जाएगा। अब लेडी कहती है मेरे फादर इन लॉ, तो ये किस इंसान का फादर इन लॉ, किस इंसान का ससुर होगा? अपने बेटे की पत्नी का। तो यहाँ आ गई सोनिया, बन गए सोनिया के फादर इन लॉ, और इसको बना दो फादर इन लॉ किसका, मैन का। अब ये जो आदमी है ये किस आदमी का फादर इन लॉ होगा, किस आदमी का ससुर होगा? अपनी पुत्री के पति का। ये आ गया वो मैन जिसका वो इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस करा रही थी जिसको, ठीक है। अब आप खुद देख लो, सोनिया के फादर इन लॉ, उस आदमी के फादर इन लॉ आपस में बाप बेटे हैं। हो गया क्वेश्चन। इसका मतलब वो जो था बाइक पे, बाइक पे एक दामाद अपनी सासू माँ को लेके जा रहा था। आपके सामने देख लो, सोनिया और बी एक हस्बैंड वाइफ है, मैरिड कपल है, उनकी डॉटर है सी, उसका पति है वो मैन जिसका वो इंट्रोड्यूस करा रही थी। यहाँ पे पूछा गया how is man related to Sonia, तो आंसर है दामाद, that is son in law.
आई होप यहाँ तक क्वेश्चन बहुत अच्छे ढंग से आपको क्लियर हुआ होगा। इस टाइप का बच्चों कभी भी कोई क्वेश्चन मिले ना कि एक आदमी ने दूसरे आदमी का, ठीक है, ये जो ए है इस ए ने बी का परिचय कराते हुए कहा कि मेरे चाचा के ना, मेरे चाचा के पापा के फूफा और इसकी मम्मी के नाना आपस में भाई लगते हैं, तो पहले ही आप एडवांस में दो भाई बना लेना, फिर जो भी वर्डिंग्स ए के लिए कही है उसको इससे लिंक कर देना और जो भी वर्डिंग्स बी के लिए कही है उसको इससे लिंक कर देना। ऑब्वियसली जो क्वेश्चन होगा वो सेंसिबल क्वेश्चन होगा, तो हमेशा ये लिंक हो जाएंगे और आप आंसर तक पहुंच जाओगे। आई होप ये क्वेश्चन सबको अच्छे ढंग से क्लियर हुआ होगा। सो बच्चों इसी क्वेश्चन के साथ हमारी सेक्शन 2 भी कंप्लीट होती है Blood Relation की। मैं आपको Blood Relation में पूरा बेसिक्स पढ़ा चुका हूँ। पार्ट 1 में मैंने आपको फैमिली ट्री बनाना सिखाया और मैंने आपको पजल फॉर्म के क्वेश्चंस भी कराए जस्ट इससे पिछली क्लास में, और आज की क्लास में हमने SSC specific statement based questions भी पूरे कर लिए। मैंने आपको बहुत काफ़ी सारे क्वेश्चंस करा दिए अगर आप देखोगे तो आज की क्लास में, और मैंने आपको डिस्टिंग्विश करना भी सिखाया है कि बड़े अच्छे ढंग से पता चल जाएगा आपको कि कौन से क्वेश्चन को मुँह ज़ुबानी करना है, उंगली फेर के करना है, और जो क्वेश्चन ब्रेन में प्रोसेस ना हो पाए उन्हें आप पेन की हेल्प से कैसे करेंगे। इन तरीकों से करेंगे तो कभी नहीं फंसेंगे और हर क्वेश्चन बहुत जल्दी होगा। सो बच्चों इसी के साथ हम आज की क्लास खत्म करते हैं। इसके बाद सिर्फ एक लास्ट पार्ट बचा है Blood Relation का, जिसको मैं एज अ सेपरेट चैप्टर भी पढ़ा सकता हूँ, कोडेड रिलेशनशिप। कोडेड रिलेशनशिप्स मैं आपको बता चुका हूँ, कई बुक्स में एज अ डिफरेंट चैप्टर दिया है, बट मैं इसकी कंटिन्यूएशन में ही उसे पढ़ा दूंगा ताकि आपको सब कुछ एक साथ ही मिल जाए। प्लेलिस्ट में Blood Relation की प्लेलिस्ट में ही चारों लेक्चर्स एक साथ मिल जाए, जब भी आपका मन करे तो आप उसे खोल के देख सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट क्लास में हम वो सेक्शंस पढ़ेंगे कोडेड रिलेशनशिप्स। और बच्चों मेरे वीडियोस अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, उन्हें बताएं कि इस तरीके से यहाँ पे वीडियोज़ हैं, सारी क्लासेस कंप्लीट कराई जा रही हैं। सो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।